प्रस्तुत है कहानी एक नाव के यात्री। लेखक शानी की कहानी को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही हूँ। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सुन रहे हैं। स्क्रीन पर आप इस कहानी का टेक्स्ट भी मेरे साथ साथ पढ़ सकते हैं। कहानी शुरू करते हैं। कीर्ति मारे उत्सुकता के फिर खड़ी हो गई। यह पांचवी मर्तबा था, लेकिन इस बार लगा कि सीटी की आवाज सचमुच दूर से काफी नजदीक होती आ रही है और गाड़ी प्लेटफॉर्म में प्रवेश करे इसमें अधिक देर नहीं। घबराहट से चेहरे का पसीना पोंछने के लिए उसने रुमाल टटोला। नहीं था। बेंच पर छूटने की भी कोई संभावना नहीं थी। जल्दी जल्दी यही होता है, उसने सोचा। वह साड़ी से मुंह पोंछना ही चाहती थी, लेकिन तभी यकबयक सारे प्लेटफॉर्म में मुसाफिरों और सामान लदे कुलियों की भगदड़ मच गई। हेलो, सहसा उसी समय अपने कंधे पर पड़े स्पर्श से कीर्ति चौंकी। चौंकी ही नहीं, धक सी रह गई। क्षण के छोटे से खंड में लगा था कि कहीं रज्जन ही न हो, पर थी वे मिसेज मित्तल, रॉ सिल्क की आसमानी साड़ी में अच्छी तरह कसी कसाई और चुस्त। किसी विदेशी सेंट की बहुत भीनी खुशबू एक क्षण के लिए हवा में ठहर गई थी। अरे, कीर्ति ने जल्दी से हाथ जोड़े, कहाँ जा रही हो? भोपाल, मिसेज मित्तल ने इतने सहज भाव में कहा जैसे उनका भोपाल जाना रोज रोज की बात हो। और तुम? उनकी आंखें बार बार कंपार्टमेंट की ओर बढ़ते अपने कुली की ओर लगी हुई थी। रज्जन आ रहा है, मिसेज मित्तल के नए रूप वाले प्रभाव से मुक्त होने के लिए कीर्ति एक सांस में कह गई थी। वैसे पिछले कई घंटे से यह वाक्य उसके भीतर भीतर तंग जरूर कर रहा था, लेकिन इस पल मिसेज मित्तल के अतिरिक्त वह और कोई बात नहीं सोच रही थी। बरसों बाद उन्हें इतना सिंगार पटार किए कीर्ति देखे और खुद उनकी जबानी भोपाल जाने की बात सुने तो फिर अविश्वास की कहाँ गुंजाइश रह जाती है। अच्छा, रज्जन की बात सुनकर एक पांव से जमीन और दूसरे से उखड़ती हुई मिसेज मित्तल ने अपनी आंखों को और फैला लिया। पूछ रही थी, इस गाड़ी से? हाँ, लेकिन रज्जन को लैंड किए तो कई दिन हो गए ना। जाने कौन कह रहा था कि उसे दिल्ली रुकना पड़ गया था। आगे कुछ अप्रिय ना सुनना पड़े सोचकर कीर्ति ने जल्दी से कह दिया। फिर उन्हें देखती हुई जबरन मुस्कुराई। गाड़ी तब बेतरह चिंघाड़ती हुई प्लेटफॉर्म में प्रवेश कर रही थी। अच्छा, लौटकर मिलेंगे, कहकर मिसेज मित्तल कब बढ़ गईं, यह कीर्ति ने गाड़ी की हड़बड़ी में नहीं देखा था। उसकी घबराहट अब पहले की अपेक्षा कई गुना बढ़ गई थी। पसीना, गले का सूखना और हलक में चुभने वाले कांटे। उसे अपनी स्थिति उस दिन ऐसी लग रही थी जैसे अंतिम परीक्षा का परिणाम आने वाला था और उसे अखबार आने की प्रतीक्षा थी। उत्सुकता की मारी वह उस दिन भी स्टेशन आ गई थी।
वह आगे चली जाए? क्या भीड़ या धक्कम पेल की परवाह किए बिना निकल जाए? एक बार कीर्ति ने सोचा, लेकिन एक सिरे से दूसरे सिरे तक उमड़ते लोगों के सैलाब को देखकर हिम्मत छूट गई। वहां भी एक जगह खड़े रहने के बावजूद वह नाहक कई धक्के खा चुकी थी और रज्जन को वह पहचान भी सकेगी? पिछले कई दिनों की तरह आज फिर आशंका उठी, अथवा क्या दूर से ही देखकर रज्जन पहचान लेगा? सात साल का अरसा कम नहीं होता। इतने में कल तक की बच्ची जवान हो जाती है। जवान के पांव ढलान तक पहुंच जाते हैं और बूढ़े। वह कई दिनों के चुने हुए उस स्थान पर खड़ी थी जहां से ट्रेन के लोग और बाहर जाने का रास्ता दोनों ठीक ठाक दिखाई दे सकें। भीड़ रोज जैसे ही थी, गए साल जैसी या शायद गुजरे हुए उन सातों बरस जैसी। कोई भी मौसम हो, चाहे जैसा दिन या घड़ी, यात्राओं का क्रम कभी नहीं टूटता। जब भी स्टेशन आओ, भीड़ का एक ही रूप दिखाई देता है। अपने अपने सामान, मित्र या परिवार से लदे फंदे लोग जो जाने कब से चढ़ या उतर रहे हैं। प्लेटफॉर्म में प्रतीक्षा करते वही आत्मीय और प्रियजन कुछ तो खिल उठते हैं और अनेक। रज्जन फर्स्ट क्लास के एक कंपार्टमेंट से एक किसी स्वस्थ से युवक को उतरते देख कीर्ति के मुंह से न केवल यह आवाज निकली बल्कि वह झपटती हुई उधर बढ़ भी गई थी, पर झेप कर दूसरी ओर देखना पड़ा। और भला कुली के पीछे कौन कौन जा कौन जा रहा है? वह ग्रे कलर के सूट वाला, ठेले के पास खड़ी स्कर्ट वाली लड़की के पीछे। बब्बू बब्बू। और फिर आ, हर गुजरने वाले चेहरे को जल्दी जल्दी झांकती आंखों से पकड़ने की कोशिश और पीछा। क्या आज फिर अकेले लौटना होगा? अंत में गेट के पास खड़े आखिरी समूह को देखते हुए कीर्ति ने सोचा, फिर पापा की उन्हीं आंखों का सामना जिनसे कीर्ति को दहशत होती है, फिर माँ का वही बिसूरना जिसे सुनकर उसकी आंखें गीली होती हैं, और फिर वही तनाव। क्यों? थोड़ी देर बाद जब गाड़ी रेंगने लगी तो बावजूद भीड़ भाड़ के जाने कैसे मिसेस मित्तल ने उन्हें देख लिया था। खिड़की के बाहर से निकालकर वह हाथ के इशारे से पूछ रही थी, क्यों? अर्थात रज्जन नहीं आया? कीर्ति कई पल निरुत्तर सी खड़ी मिसेस मित्तल को देखती रही थी। फिर कुछ नहीं सूझा तो हिलते सैकड़ों रुमालों के बीच एक हाथ उठाकर, अपना हाथ उठाकर वह यूं हिलाने लगी जैसे मिस मिसेस मित्तल को ही छोड़ने स्टेशन आई हो। Good luck, good luck. और कीर्ति ही नहीं, पिछले कई दिनों से सारा घर इसी तनाव में लटका हुआ जी रहा है। तेरह दिन पहले मंगलवार को रज्जन ने मुंबई में, मुंबई बम्बई जिसे पहले कहा जाता था, में लैंड किया था और उस दिन यहाँ घर की बेचैनी सीमा पर पहुंच चुकी थी।
बेटी, कितने बजे हैं? पापा ने उस दिन कीर्ति के कमरे में तीसरी बार आकर पूछा था। चार। बस नौ घंटे और हैं, पापा ने अपनी ज्योतिहीन आंखों से एक और ताकते हुए कहा था। छह बजे रज्जन का जहाज किनारे आ लगेगा। तो कौन तुमसे वह तुरंत आ मिलेगा? यही बात जब उन्होंने आधे घंटे के बाद और सातवीं बार दोहराई तो माँ एकदम झल्ला पड़ी थी, क्योंकि पापा की बेचैनी उनसे देखी नहीं जा रही थी। अपने नगर से 700 मील दूर रज्जन बंबई में उतर रहा था। चाहने पर भी उसके लिए इस भौगोलिक दूरी को लांघकर फौरन आ मिलना संभव नहीं था, लेकिन घर में ऐसी व्याकुलता समाई हुई थी मानो छह बजे की ट्रेन से वह सीधे यहीं पहुंच गया हो। यूं रोज सुबह सबसे पहले पापा ही उठते थे, लेकिन लेकिन उस दिन उन्होंने अपने साथ साथ सभी को जल्दी जगा दिया था। पहले माँ, फिर कीर्ति, फिर शोभा और यहाँ तक कि छड़ी टेकते टेकते जाकर आउट हाउस में रहने वाले श्यामलाल को भी उन्होंने सोने नहीं दिया था। आज रज्जन पहुंच रहा है, इस वाक्य से वह दिन शुरू हुआ था और सारा दिन घिसे हुए रिकॉर्ड की तरह से छूटने के बाद पति पत्नी के बीच रज्जन की पुरानी स्मृतियां दोहराई गई थीं। उसकी कुछ आदतों, विशेषताओं, गुणों आदि के चर्चे हुए थे। रात कीर्ति को बड़ी देर तक पापा के जागने की आहट मिलती रही थी। सात वर्ष पहले जब रज्जन इंजीनियरिंग के एक डिप्लोमा के लिए इंग्लैंड जाने लगा था तो किसी को कल्पना भी नहीं थी कि वह इतने अरसे के लिए वहां रह जाएगा। केवल दो ढाई वर्ष में लौट आने की बात थी। तब ब्याह हुए सिर्फ छह माह गुजरे थे। रत्ना को उसने इसलिए साथ कर लिया था कि विदेश के अकेलेपन से डर लगता था। फिर अध्ययन के दौरान इधर या उधर का कोई तनाव न रहे और पति पत्नी दोनों मिलकर वह समय काटाएं, एक उद्देश्य यह भी था शायद। लेकिन ढाई के बदले तीन वर्ष हो गए थे और रज्जन अभी तक नहीं लौटा था। एक पत्र आया कि उसे कोई टेम्परेरी जॉब मिल गई है। सोचा क्यों ना कर ले, कुछ नहीं तो यात्रा का खर्च ही निकल आएगा और संभव हुआ तो थोड़े बहुत पैसे भी बच जाएंगे। फिर यह सूचना आई कि रत्ना को भी यहाँ रेडियो में नौकरी मिल गई है, दोनों मिलकर अच्छा कमा ले रहे हैं। रज्जन के शुरू शुरू के पत्रों से अवश्य लगता था कि उसे कहीं ना कहीं वापस लौटने की उत्सुकता है, पर बाद में वह इस टर्म में सोचने लगा था कि भारत में अगर वैसी ही अच्छी नौकरी ना मिली तो। और इस बीच कई बड़ी बड़ी अप्रत्याशित घटनाएं हो गई थी। शोभा के बाद वाला भाई जाता रहा था। कीर्ति से बड़ी बहन नलिनी ब्याह करके बनारस चली गई थी। पापा सरकारी नौकरी से रिटायर होकर घर बैठ गए थे। और इनमें सबसे बड़ा हादसा यह हुआ कि पापा की आंखें अकस्मात जाती रहीं।
मुझसे बड़ा अभागा और कौन होगा? इस खबर के मिलते ही रज्जन ने बेहद दुखी स्वर में लिखा था कि इतनी बड़ी बात हो जाए और मैं आपके पास ना हूँ। सचमुच मैं बड़ा नाराधम हूँ। या यह मेरे पूर्व जन्म के पापों का फल है कि इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी मैं आपसे हज़ारों मील दूर पड़ा हूँ। लेकिन पापा, आप चिंता ना करें। मैं आजकल में यहाँ के आई स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर रहा हूँ और मुझे विश्वास है जिस दिन आपको यहाँ ले आऊँगा सब ठीक हो जाएगा। खत सुनकर पापा रो पड़े थे। कीर्ति से पत्र लेकर कुछ देर वे उस पर यूँ हाथ फेरते रहे थे, मानो उंगलियों में आँखें उतर आई हों। फिर भराए हुए खंड से उन्होंने इतना ही कहा था, कीर्ति की माँ, ईश्वर की सौगंध, अब मुझे आँखों का अफसोस नहीं रहा। और उस दिन कई महीनों के बाद समूचे घर के लोग पापा के पास इकट्ठा हो गए थे। उन्हें घेर कर कीर्ति, शोभा और माँ सभी बैठ गई थी। पापा ने आदत के अनुसार नौकरी के दिनों वाले पुराने किस्से सुनाए थे। वे किस्से जिन्हें इससे पहले भी वे कई बार पूरे घर को सुना चुके हैं। गेट के बाहर कीर्ति ठिठक गई। तीन तीन चार दिनों से यही हो रहा था। स्टेशन से लौटने में पैदल तय करने वाला रास्ता चाहे जल्दी से कट जाए, घर आते आते अक्सर कदम धीरे पड़ जाते थे। गेट में से गुजरते वक्त लगता जैसे किसी ने पाँव में पत्थर बाँध दिए हों। और बात बिल्कुल नई ना थी, लेकिन आज से पहले कीर्ति ने अपने को इतना अवश्य कभी महसूस नहीं किया था। उसे लगा था, दिन भले ही आ, बीतता जा रहा हो, आज की स्थिति दूसरी है। आधार ही नहीं सही, जाने क्यों वह बहुत ज़ोर से महसूस कर रही थी कि रज्जन ज़रूर आ गया है और भीतर प्रवेश करते ही वह पापा के पास बैठा हुआ है। बहुत मुमकिन है कि इस स्टेशन की भीड़ भाड़ में वह मिस कर गई हो या उसने उसे पहचाना ही ना हो और रज्जन निकल आया हो। मटियारे अंधेरे में घिरी हुई शाम, हवा में हल्की सी खुनकी थी। छिटपुट या इक्का दुक्का घरों की बत्तियाँ मोहल्ले के सभी अंधेरे और निर्जन कोनों को घूर रही थी। ऐसे में बेहद मध्यम रोशनी में डूबा हुआ अपना मकान एक क्षण के लिए कीर्ति को ही भूता और रहस्यमय सा लगा। यह सारे घर में अंधेरा क्यों हो रखा है? वह मन ही मन झल्लाई। इतने दिनों बाद रज्जन आए और फिर भी उजाला ना हो तो और कब होगा? आज श्यामलाल बेवक्त कैसे? वह चौकी साइकिल लेकर दूसरे गेट से जल्दी जल्दी वह कहाँ निकल गया? कीर्ति का जी अचानक ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। लंबे लंबे डग से धड़धड़ाती हुई वह अहाते का भीतर वाला मैदान, छोटा बागीचा और दालान पार करती हुई भीतर चली गई। पर कहीं कोई ना था, ना कोई हॉल डॉल, ना कोई ना कोई हॉल डाल, ना कोई सूटकेस, ना किसी विदेशी स्लिपों वाली अटैची। वही रोज का मध्यम रोशनी वाला बड़ा मकान जिसमें तीन चार लोग ऐसे खो जाते थे, पता ही नहीं चलता था।
कीर्ति लंबा और संकरा गलियारा पार करके वह दूसरे छोर वाले कमरे की ओर जाना चाहती थी कि चौंक गई। अंधेरे गलिए गलियारे में माँ प्रेत की तरह खड़ी थी। कौन? उसी समय पापा के कमरे से अधीर सी आवाज़ आई। क्या कीर्ति आ गई? कीर्ति? हाँ, कीर्ति आ गई। दो क्षणों की चुप्पी के बाद भी माँ ने घसीटते हुए शब्दों में जवाब दिया। इसी बीच केवल एक बार उन्होंने कीर्ति की ओर देखा था, फिर हट गई। और बस, किसी ने न कुछ कहा, न कुछ सुना। जैसे ना अब तक कीर्ति की प्रतीक्षा थी और ना उसके साथ बंधी हुई आशा थी। पिछले बारह दिनों से इस समय सारा घर कंठ में अब प्राण लिए बैठा रहता था। पल पल कीर्ति की बाट देखी जाती थी। पहले दो दिन पापा स्वयं स्टेशन तक चले आए थे। बंबई से आने वाली कई गाड़ियों को उन्होंने देखा था। वह तो बाद में पता चला कि रजन यहाँ आने के बदले सीधा दिल्ली चला गया था रत्ना के घर। और कई बार बदले हुए तथा स्वयं निर्धारित किए कार्यक्रम के बावजूद आज तेरहवें दिन भी रजन का पता नहीं। अपने कमरे में पहुंचकर बड़ी देर तक कीर्ति को लगता रहा कि आज भी माँ ज़रूर दबे पांव आएँगी। शायद और दिनों की तरह पापा के कान बचाकर धीरे से कहें, कीर्ति, जा रज्जन को एक तार करा, इसने तो खेल बना रखा है। अरे, अगर यहाँ ना आना था तो ना आता, लिख लिख कर सबको परेशान करने की क्या ज़रूरत थी? पिछले दो तार ऐसे ही हुए थे और अगर दिन जो ट्रंक लगाया जा रहा था उसके पीछे भी यही था। अ, पर सचमुच माँ नहीं आई। खाने की सूचना लेकर भी शोभा पहुँची थी। आज मिसेस मित्तल मिल गई थी। खाने की मेज पर भी जब वही तनाव गिद्ध के डैनों की तरह मंडराता रहा था तो कीर्ति ने केवल बात करने के लिए सब प्रयास बात शुरू की। कहाँ? स्टेशन पर। अच्छा, वे भोपाल जा रही थी, कहकर कीर्ति ने तत्काल माँ की ओर देखा। उसका अनुमान ठीक था। मिसेस मित्तल के साथ भोपाल का नाम सुनते ही वे बेतरह चौंकी। मुँह की तरफ़ बढ़ता हुआ उनका हाथ सहसा रुक गया, जैसे किसी अचरज भरी घटना की खबर दे दी गई हो। साश्चर्य पूछा, किसने कहा? वे खुद ही कह रही थी। विश्वास करने के प्रयास में माँ कीर्ति को घूरती रही। एक क्षण के लिए उनकी आँखों में अजीब सा भाव तैर आया, जाने वह छोटी सी खुशी का था या अचानक लगे हल्के से धक्के का। कीर्ति से आँखें हटाकर ठिठका हुआ सा हाथ, झूठा हाथ लिए दो एक पल वे एक अंधेरे कोने को घूरती रही। फिर यही होता है का भाव लिए चुपचाप खाना खाने लगी। जिसने मिसेस मित्तल का दृढ़ स्वरूप देखा हो, उसके लिए वह सचमुच विश्वास करना कठिन है कि आखिर वह उसी बिंदु पर आ गई जिसका बरसों से वे अकेले दम तक विरोध करती रही हैं। यूँ पड़ोस जैसे पड़ोसी मिसेस मित्तल नहीं थी। एक तो उनका घर दूर था, दूसरे स्वभाव से रूखी और घमंडी लगती थी। शायद इसलिए आने के बाद भी काफ़ी अरसे तक सभी से अपरिचय बना रहा। लेकिन जब कीर्ति से परिचय हुआ तो सारी दूरी जाती रही। वह रहस्य भी नहीं रह गया था जो उनके बारे में पहले दिन से ही मोहल्ले में ही नहीं सारे नगर में बना हुआ था।
विवाहिता और पराये शहर की होते हुए भी उन्होंने इस नई जगह में आकर नौकरी कर ली थी। यहाँ ना उनका कोई रिश्तेदार था, ना कोई परिचित। बहुत सीधे साधे ढंग से एक कमरा लेकर वे अकेली रहती थी। अकेली ही नहीं, अलग अलग और सभी से कटी हुई। शायद इसलिए लोगों में कानाफूसियां थी कि क्या कोई भी जवान औरत किसी नए शहर में अकेली जान रह सकती है। मिसेस मित्तल अगर सच में विवाहिता या सुहागन है तो कभी उनका पति उनके पास क्यों नहीं आता? या पिछले तीन बरसों में एक बार भी वे अपने पति के पास भोपाल नहीं गई, क्यों नहीं गई? मेरे समझ में नहीं आता कि लोगों को दूसरों की जिंदगी में इतनी दिलचस्पी क्यों होनी चाहिए। कीर्ति से पहली या दूसरी भेंट पर ही अत्यंत दुखी होकर मिसेस मित्तल ने ये बात कही थी। क्या मैं हर किसी से यह बताती फिरूं कि मैं ब्याहता हूँ या सुहागन हूँ, कि पति पत्नी में कितना प्यार था, महेश ने अचानक कैसे मेरे साथ धोखा करना शुरू किया और कैसे अलग होकर मैं इसी बात पर आज भी उनसे लड़ रही हूँ। और उसी दिन कीर्ति ने पहली बार जाना था कि इस दुख भरी दुनिया में आज भी ऐसे लोग हैं जो टूट भले ही जाएं मगर झुकना या समझौता करना नहीं जानते। अगर प्रेम विवाह के साल दो साल बाद ही कोई महेश किसी रूप जाल में उलझकर नए अफेयर में फंस जाए तो मिसेस मित्तल जैसी कोई भी स्वाभिमानी औरत क्या कर सकती है? कीर्ति को लगा जैसे वह अकेली नहीं। चुपचाप कौर उठाती हुई माँ भी आज उसी दिन की बात सोच रही हैं। उस दिन शोभा के बर्थडे के बाद मिसेस मित्तल आई थी। घर में बीते हुए एक छोटे से उत्सव के अवशेषों के बीच उस दिन माँ को जाने क्या सूझी थी कि ट्रंकों में एक जमाने के बंद ढेर से पुराने और कीमती कपड़े वे निकाल लाई थी। फिर उन्हें मिसेस मित्तल के सामने फैलाते हुए बैठ पूछती हैं, तुम्हें रफू करना आता है? मिसेस मित्तल ने हंसकर ना कह दिया था। ये कपड़े मेरी शादी के हैं, माँ बोली थी। कुछ शायद उससे भी पहले के। रखे रखे फटते देख जी दुखता है। तो जानती हो क्या करती हूँ? रफू करके फिर सहेज देती हूँ। मेरी तो अब पहनने की उम्र नहीं रही। कीर्ति नलिनी से पहनने को कहती हूँ तो ये लोग हंसते हैं। मिसेस मित्तल एक एक साड़ी का पल्ला लेकर उन पर किया हुआ सोने चांदी का काम देखने लगी थी। तुम भोपाल कब जा रही हो? और बीच में बिल्कुल अचानक बिना किसी प्रसंग के माने पूछ लिया तो कीर्ति ने स्पष्ट देखा कि मिसेस मित्तल का चेहरा एकदम उतर गया है। अपने को जैसे तैसे संभाल कर उन्होंने सूखे से होठों सूखे होठों से जवाब दिया था, अभी तो ऐसी कोई बात नहीं है। क्यों? माँ बोली थी, क्यों क्या, दुनिया में यह सब तो चलता रहता है, तुम अकेले कहाँ तक लड़ोगी? किसी चीज से अगर तुम्हें सचमुच प्यार हो या वह कीमती हो तो टूट फूट जाने पर उसका मुंह जाता नहीं है। मुझे देखो। और फिर पुराने कपड़ों वाले उदाहरण के अतिरिक्त उनकी ढेरों दुनियादारी की बातें जिनमें से हर एक का इशारा बस एक ही और जाता था। यहाँ तक कि अंत में मिसेस मित्तल घबराकर किसी बहाने से कीर्ति के कमरे में उठाई थी।
एकांत में कीर्ति के सामने उन्होंने आंसू पोंछे थे। क्रोध और अपमान से तमतमाया चेहरा लेकर वे बड़ी देर तक चुप रही थी और जब माँ के ही स्वर में कीर्ति ने तसल्लियां देना चाहिए तो आवेश में आकर उन्होंने अपने जूड़े में घुसा फूल निकाल लिया था। कुछ देर वे उसकी पंखुड़ियों को सहलाती रही थी, मानो कोई गहरा सा जवाब देने से पहले वे अपने शब्दों को तोल रही हों। अंत में उसकी एक पंखुड़ी को नाखून से चीर कर भरे गले से पूछा, इसे रफू कर सकती हो? और कीर्ति को हाथ खींचते हुए देखकर माँ ने सहसा टोक दिया, तूने तो कुछ खाया ही नहीं, सोने से पहले बत्ती बुझा देना। जाती हुई कीर्ति को माँ ने रोज की तरह हिदायत दी। नाहक मुझे परेशान होना पड़ता है और शोभा अगर जिद करे तो अपने पास से सुला लेना। अच्छा? रजन के बारे में कोई भी बात नहीं, एक भी शब्द नहीं। रात कई बार कीर्ति को भ्रम होता रहा कि माँ उसके कमरे में आई है। वे कई बार अचकचा कर उठी, लेकिन रात के सन्नाटे में पाया कि कमरे से खांसने और बार बार बेचैन करवट बदलने के अतिरिक्त और कोई आवाज नहीं आ रही थी। लेकिन तेरह दिनों से जिस रज्जन के आने की इतनी धूम थी, वह आया तो तब जबकि उसे लेने के लिए घर की दहलीज पर भी कोई नहीं था। सुबह के तीन बजे थे और सारा घर सो रहा था। कीर्ति से खबर सुनते ही पापा हड़बड़ा कर उठ बैठे। अपनी छड़ी के लिए एक पल वे हवा में हाथ चलाते रहे, फिर केला के जवान पत्तों की तरह बाहें फैलाकर थरथराते हुए खड़े हो गए। रज्जन ने आगे बढ़कर उनके पांव छुए। पीछे पीछे रत्ना थी। तूने तो बड़ा इंतजार कराया। अपने चरण छुए जाने के बीच माँ कहना चाहती थी, यहाँ तो कई दिनों से यह हाल है कि पर कहा नहीं गया। तभी वहां शोभा आ गई और बरसों बाद हम उम्र भाई बहनों के मिलने का शोर सारे घर में गूंजता हुआ पास पड़ोस तक जा पहुंचा। अरे शोभा, तू इतनी बड़ी हो गई। और क्या, तो उतनी ही बनी रहेगी, माँ बोली। रत्ना, तुम्हें याद है यह कितनी सी थी? रज्जन ने कहा। और कीर्ति को तो देखो, कमबख्त बड़ी अच्छी खासी महिला बन गई है। और जो मैंने एमए पास कर लिया है वो, कीर्ति बोली, लेक्चरर हो गई हूँ वो, तुम लोगों के बराबर कमाने लगी हूँ वो। इनमें से किसी की बधाई तो तुमने दी नहीं। रज्जन इस बार तो मुझे भी अपने साथ इंग्लैंड ले चल। रज्जन ने चिढ़ाया, अच्छा अच्छा, कभी आईने में अपनी शक्ल देखी है? और उस धमा चौकड़ी में कीर्ति के अतिरिक्त किसी ने नहीं देखा कि पापा की उठी हुई बाहें कैसे नीचे गिरी। देखो, मैं तुम सबके लिए क्या क्या लेकर आया हूँ। और फिर बीच में उठकर रज्जन ने ट्रंक खोला। माँ के मना करने और यह कहने के बावजूद कि दिन में देख लेंगे, उसने एक एक करके सारी सारी चीजें उत्साहपूर्वक फैला दी। पापा के लिए कार्डिगन, शोभा के लिए नए प्रकार के खिलौने और कीर्ति नलिनी के लिए स्वेटर और स्कार्फ। रत्ना यह बताती रही कि उन प्रेजेंट्स के एक एक पीस के लिए उन्होंने लंदन में कितनी कितनी दुकानें देखी और कितने कितने अंबार में से पसंद किया। पापा ज्योति विहीन आंखों से अपने परिवार को घूरते हुए अपरिचितों की तरह बातें सुन रहे थे।
अगला दिन कीर्ति के घर ऐसे आया जैसे बरसों कभी आया करता था। सुबह से मिलने बैठने वालों का तांता लग गया। उनमें पापा के मित्र भी थे, माँ की परिचित महिलाएं भी थीं, कीर्ति शोभा की सहेलियां थीं और सबसे अधिक संख्या थी रज्जन के दोस्तों की, जिनके साथ उसने बचपन और स्कूल के दिन गुजारे थे। अब तो तुम्हारे अब तो तुम्हारे साथ ही फजूल है, दोपहर को दिन रात के संग बैठने वाले शर्मा जी ने कहा तो पापा एकदम चौंके। क्यों? अरे भाई, अब तुम यहाँ हो ही कितने दिन? दूसरे मित्र सक्सेना ने कहा। चंद दिन ही तो ना, रज्जन आ गया है, तुम्हें अपने साथ ले जाएगा। तुम्हें अपने साथ ले जाए बगैर थोड़े ही मानेगा। अच्छा वो, पापा सांस छोड़कर धीरे से राहत भरी हंसी हंसने लगे। देखो क्या होता है, पीछे तो वह बहुत दिनों से पड़ा है, मैं ही अब तक चुप बैठा रहा। कभी सोचता हूँ कि रज्जन की बात मान लूं, कभी हिम्मत नहीं होती। इसी चक्कर में मैंने यहाँ किसी डॉक्टर को भी नहीं दिखाया। सच पूछिए तो शर्मा जी, अपना देश छोड़ने के नाम पर ही जी कचोटता है। तो कौन हमेशा आपको आ, तो कौन आपको हमेशा के लिए जाना है? शर्मा जी बोले। आंखें वापस मिल जाएं, चले आना। पापा को सोचने लगे, मगर उसी समय मानो उसी समय निर्णय कर रहे हों कि उन्हें रज्जन के साथ जाना है या नहीं। निश्चय ही शर्मा जी, सक्सेना या सभी लोगों को यह लग रहा था कि रज्जन के आने का अर्थ ही उनका जाना है। पत्नी, बच्चे ही नहीं, स्वयं उन्होंने यह बात कई लोगों से कह रखी थी। लेकिन आज जिस वास्तविकता का पता शर्मा जी, सक्सेना या बाहर वालों में से किसी को भी नहीं पता था, उसे याद कर उन्हें अजीब सी व्याकुलता हो रही थी। मन की चिकनी और बेहद विचलन भरी दीवार पर जो सांप की तरह चढ़ और गिर रहा था, वह यह भय था कि रज्जन कहीं अपने पत्र की बात भूल तो नहीं गया। आने के बाद से आंखों के बारे में औपचारिक सी पूछताछ के अलावा और कोई बात भी तो नहीं हुई थी। हम्म, होगी, लड़का है, बरसों बाद आया है, पहले उसे दम मारने की फुर्सत तो मिले। रात को जब माँ ने उस, उनसे खाने के लिए कहा, सैर सपाटे को गए हैं, जाने कब आते हैं। पापा बोले, आखिर आएंगे तो कीर्ति शोभा को भूख लगी हो तो खिला दो। पर जाने क्यों भूख किसी को भी नहीं थी। पिछली रात की तरह सभी उस रात भी ग्यारह बजे तक रज्जन रत्ना की प्रतीक्षा करते रहे। इस कोशिश में शोभा तो भूखी ही सो गई और तब भी उठाए नहीं उठी जबकि वे लौट आए। पार्टियां और पिक्चरें। पहली दोपहर को छोड़कर तीन दिनों में ना कोई रात खाली गई और ना कोई दिन। पार्टियों पिक्चरों का सिलसिला चलता रहा और रज्जन को लगता रहा कि कुछ देर से घर आकर उसने सचमुच गलती की है। नगर में दोस्त या मिलने जुलने वाले क्या एक दो ही थे कि उन्हें आसानी से निपटा निपटा दिया जाता। यहाँ तो जिसके साथ कोताही करो उसे ही शिकायत हो रही थी। रज्जन जाने की कह रहा था। उस रात कीर्ति ने पापा के कमरे में माँ को कहते सुना। किसके जाने की? पापा ने चौंकर सुना, चौंकर पूछा, मेरे?
नहीं, दूसरी ओर देखकर माँ धीरे से बोली, उसने अपने ही जाने की बात कही थी। कह रहा था उसे जल्दी लौटना है और दिल्ली में भी दो एक दिन का काम है। बड़ी देर तक पापा ने कुछ नहीं कहा। ये लोग नलिनी के पास बनारस जा रहे थे ना? नहीं नहीं, आप नहीं जा रहे। क्यों? वक्त नहीं है, माँ बोली। मामा के पास जयपुर जाने वाला प्रोग्राम भी सुना है, रद्द कर दिया है। रत्ना कह रही थी कि उनके प्रेजेंट्स भिजवा दें। देखते हो इतने बरसों बाद आया है और बहन से मिले बिना चला जाना चाहता है। सोचो नलिनी क्या कहेगी। कुछ देर पापा चुप रहे। रज्जन और कह रहा था, कब? कहकर माँ ने पाप रज्जन और कुछ कह रहा था, ये पिता ने पूछा। तो माँ ने पूछा कब? और यह कहकर पापा की ओर देखा तो दूसरे ही क्षण संभल भी गई। अपने ही प्रश्न को समेटती हुई बोली, अरे उसे मेरे पास बैठने या बात करने की फुर्सत कहाँ है। कल यह जरूर पूछ रहा था कि पापा को कोट पसंद आया। और तब चारपाई बजने की आवाज से कीर्ति ने अनुमान लगाया कि पापा ने फिर वही बेचैन करवट बदली है। स्टेशन से बाहर आकर कीर्ति ने मुक्ति की सांस ली। उसे लग रहा था जैसे एक लंबे समय के बाद किसी भयंकर तनाव से छुटकारा मिला हो। अजीब बात यह है कि रत्ना और रज्जन की रज्जन को गाड़ी में बैठता देख उसे जरा भी कचोट महसूस नहीं हुई। उसे कुछ वैसे ही हल्केपन का एहसास हो रहा था जैसे किसी छोटे हैसियत के आदमी को बड़े मेहमानों के विदा करने पर होता है। चलने से पहले रज्जन और रत्ना दोनों ने अलगाव और बिछोह के औपचारिक शब्द कहे थे, लेकिन कीर्ति से कुछ भी कहते नहीं बनता था। उसने लाख चाहा कि रज्जन की बात रख ले। कई बार रत्ना के सामने उसने भूमिका भी बांधी थी, लेकिन लगा था जैसे भीतर कहीं विद्रोह हो रहा है। वह उसके सामने घुटने टेक कर अवश्य हो गई। कीर्ति, तू मेरी एक बात मानेगी? प्लेटफॉर्म पर रज्जन ने किसी बहाने उसे रत्ना से अलग करके ले जाकर कहा था। क्या? सच तो यह है कि यह मैं तुझी से कह सकता हूँ, इसलिए कि तू बहन भी है और समझदार भी। ये मदर फादर को क्या हो गया? हम लोग इतने बरसों बाद आए, लेकिन लगा जैसे किसी को खुशी ही नहीं हुई। सारा वक्त पापा उखड़ी उखड़ी बातें करते रहे और माँ का मुंह सूजा रहा। मैं तो खैर घर का हूँ, शिकायत करके भी कहाँ जाऊंगा। रत्ना के दिल को इससे बड़ा धक्का लगा है। वह कह रही थी, इतनी भावना से लाए हुए प्रेजेंट किसी ने अप्रिशिएट तक नहीं किए। पापा ने तो कोट को छू कर भी नहीं देखा। तू अगर उसे बातों ही बातों में यह विश्वास दिला दे कि उन प्रेजेंट से घर भर के लोगों को कितनी खुशी हुई है तो। उसे क्या हो गया था, कीर्ति ने सोचा। रजन का इतना सा आग्रह रखते उसे क्यों नहीं बना? झूठी सही, क्या वह रत्ना से नहीं कह सकती थी कि और भला क्या कह गई थी तुमसे? अचानक उसके कंधे पर हाथ रखकर रमा सेन पूछ रही थी। कीर्ति सहम गई। उसे खींच सी हुई कि जो रमा सेन स्टेशन पर से उसके साथ साथ टैक्सी में चली आ रही थी, उनकी उपस्थिति इतनी देर से वे कैसे भुला बैठी थी? और क्या क्या कह गई थी? कौन? हाँ, मिसेस मित्तल। स्टेशन पर मिलने के बाद से वे लोग उन्हीं के बारे में बात करती आ रही थी। चाहे अनचाहे, जगह बेजगह मिसेस मित्तल का ही प्रसंग। मुझसे तो कहा था कि दो चार रोज में आ जाएंगी, उन्होंने सभी से ये कहा था। रमा सेन बोली, मुझसे भी, लेकिन मैं तब भी जानती थी कि वे लौट कर नहीं आएंगी और इसी तरह एक दिन उनका इस्तीफा आ जाएगा। असल में कीर्ति, जहां तक मैं उनको जानती हूँ, अपने किसी प्रियजन से प्रेम करना जितना आसान है, चोट लगने के बाद भी उससे घृणा करके रह सकना उतना ही मुश्किल है। जिस दिन मैंने मिसेस मित्तल जैसी पढ़ी लिखी महिला को चूड़ियों वाले एक छोटे से अपशगुन से घबराते देखा था, उसी दिन मैं समझ गई थी कि उनके सारे बंद टूट गए हैं। घर के लिए और कितना रास्ता बाकी है? उबी हुई कीर्ति ने खिड़की के बाहर सिर निकाल कर देखा। उसे कम से कम उस समय मिसेस मित्तल वाली चर्चा में जरा भी रुचि नहीं रह गई थी और रमा सेन की बातें बेतरह थका रही थीं। फिर वही अपने ही घर में प्रवेश करने का भय। गेट में से गुजरते हुए आज कीर्ति के पांव ठिठके नहीं, लेकिन कहीं अचेतन मन में बैठे हुए भय ने अपना सिर उठा लिया था। वही मटियाले अंधेरे से घिरी हुई शाम, छिटपुटिया इक्का दुक्का घरों की बत्तियां, मोहल्ले के सूने और निर्जन कोने और बेहद मध्यम रोशनी में डूबा हुआ मकान। बरामदे में चोरों की तरह प्रवेश करते हुए कीर्ति को याद आया कि आज घर में शोभा भी नहीं है। रज्जन रत्ना से मिलने आई मौसी के साथ ही वह भी चली गई थी। घर और उजाड़ हो गया। वह जानती थी कि घर की क्या तस्वीर होगी। जो पापा रज्जन को छोड़ने के लिए दहलीज तक भी नहीं आए थे, उनसे चारपाई छोड़ उठ सकने की उम्मीद करना फजूल की बात थी। और माँ, <laughs> वह तो किसी अंधेरे कोने में चटाई डाले पड़ी होंगी। कीर्ति थक गई। अच्छा हुआ आज शोभा भी नहीं है। वह चाहती थी कि माँ या पापा किसी का भी सामना किए बगैर सीधे अपने कमरे में भागे और बिस्तर पर टूट पड़े। उसने अंधेरे गलियारे को पार भी कर लिया था, लेकिन पापा के कमरे से फूटने वाली रोशनी ने उसे सहसा चौंका दिया। गुजरते गुजरते भी वह पापा के कमरे के पास ठहर गई। कौन? उसी समय भीतर से पापा की आवाज आई। कीर्ति भयभीत शेर की तरह दीवार से सटकर खड़ी हो गई थी। कोई नहीं। एक क्षण के बाद इधर की आहट लेकर माँ ने आश्वस्त होते हुए कहा था। अच्छा, मुझे लगा जैसे कीर्ति आ गई। सुनकर कीर्ति से बिल्कुल रहा नहीं गया। कोई पाप होता है तो हुआ करे, सोचकर चलते चलते ही सही उसने कमरे में झांक कर देखा तो कई क्षण आश्चर्यचकित सी देखती रह गई। माँ, पापा ने पापा ने वही कोट पहन रखा था जिसे रज्जन के होते हुए भी उन्होंने छुआ तक नहीं था। सामने कार्डिगन पहने माँ खड़ी थी और उन्हें कंधों से पकड़े कार्डिगन के एक एक हिस्से को उंगलियों से टटोलते हुए पापा पूछ रहे थे, इसका रंग कैसा है? नीला?
और यही कहानी समाप्त हो जाती है। तो यह थी कहानी एक नाव के यात्री। लेखक शानी की इस कहानी को मैं अल्पना वर्मा प्रस्तुत कर रही थी। आशा करती हूँ आपको इस कहानी का वाचन अच्छा लगा होगा और कहानी भी पसंद आई ही होगी। अपनी राय कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।